गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे PHP में एरे का क्या यूज है और किस किस टाइप के एरे होते हैं। अब सबसे पहले देखते हैं कि एरे होता क्या है और उसकी क्या ज़रूरत है। An array is a data structure that stores one or more similar type of values in a single value. तो जब क्या होता है, हमें एक से ज़्यादा वैल्यूज स्टोर करनी होती है एक जगह पर, और वो भी वैल्यू जब वो सेम टाइप की होनी चाहिए, या तो सारी इंटीजर होंगी या फ्लोट होगी या कैरेक्टर होंगी, तो हम एरे का यूज करते हैं। जैसे मान लीजिए हमें 10 वैल्यूज स्टोर करानी है, क्लास के अंदर 10 बच्चे हैं, 10 बच्चों के मार्क्स स्टोर कराने हैं। तो एक तरीका तो ये है कि हम 10 अलग-अलग वेरिएबल बनाएं, और दूसरा तरीका है कि एक एरे बना ले और एक एरे के अंदर हम 10 वैल्यू स्टोर कर लें। 10 भी हो सकती है, 100 भी, 1000 भी वैल्यूज हो सकती है, लेकिन कंडीशन ये है कि वो सेम टाइप की होनी चाहिए। जैसा कि आप इसमें इमेज में देख सकते हैं, एक एरे है यहाँ पर जिसमें टोटल 9 वैल्यूज है, 9 वैल्यूज है इसके अंदर टोटल। ये मान लीजिए 9 स्टूडेंट्स के मार्क्स है, ये मान सकते हैं हम। तो ऊपर जो देख सकते हैं आप लिखा हुआ है, ऊपर वैल्यूज लिखी हुई है अलग-अलग, और नीचे इंडेक्स है। तो एक तो ये चीज़ याद रखनी कि एरे का इंडेक्स, अब चाहे आप कोई सी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पढ़ रहे हो, एरे का इंडेक्स है वो 0 से स्टार्ट हो रहा है जब हम न्यूमेरिक एरे ले रहे हैं तो, ठीक है। तो पहला जो एलिमेंट स्टोर होता है, यहाँ पर 7 क्या है, ऊपर वाली रो में आप देख सकते हैं 7 है, वो एक एलिमेंट है। तो पहला एलिमेंट 7 है, फिर दूसरा 11 है, तीसरा 6 है, ऐसे। तो पहला जो एलिमेंट जहाँ स्टोर होता है उसका एड्रेस चालू होता है 0 से, मतलब उसका इंडेक्स, एड्रेस नहीं, उसका इंडेक्स है वो 0 से चालू होगा। तो सीधी सी बात है, 9 वैल्यूज है तो लास्ट का इंडेक्स कितना आएगा, 8, 8। तो जो पहला इंडेक्स जहाँ से स्टार्ट हुआ उसको बोल देंगे हम लोअर बाउंड, और जो लास्ट का है उसको बोलेंगे अपर बाउंड, ठीक है। तो एरे की लेंथ कितनी है एरे की, 9। तो अगर एरे की लेंथ 9 होती है तो सबसे लास्ट वाला एलिमेंट 46 जहाँ स्टोर हो रखा है उसका इंडेक्स क्या आता है, 8, उससे एक कम होगा क्योंकि 0 से चालू किया ना हमने। तो इस तरह से एरे स्टोर किए जाते हैं, चाहे आप C, C plus plus, V B dot net, P H P, Java, किसी भी लैंग्वेज की बात कर लें, ऐसे ही स्टोर होते हैं।
अब एरे हैं वो PHP के अंदर तीन तरह के होते हैं। पहला होता है न्यूमेरिक एरे। न्यूमेरिक एरे में क्या होता है, जैसे अभी अपन ने देखा ऊपर इमेज में कि जो इंडेक्स है वो न्यूमेरिक होता है, जीरो वन टू थ्री इस तरह से इंडेक्स होता है, और वैल्यू जो है वो लीनियरली स्टोर रहती है, zero one two three four five ऐसे लीनियरली हम चलेंगे शुरू से। उसके बाद में आता है associative array. Associative array में क्या होता है, जो इंडेक्स हम जीरो वन टू थ्री जहाँ न्यूमेरिक में ले रहे थे, इसमें इंडेक्स जीरो वन टू थ्री नहीं रहेगा, हर एक जो इंडेक्स है उसका एक नाम रहेगा, उसको हम एक नाम दे देंगे। ठीक है, जैसे मान लीजिए दस बच्चों के हमने मार्क्स हैं वो स्टोर किए, तो ऊपर वाले में तो हमने इंडेक्स ले लिया जीरो वन टू थ्री ऐसे, नीचे एसोसिएटिव में क्या करेंगे हम जीरो वन टू थ्री इंडेक्स नहीं लेंगे, बच्चों के नाम ले लेंगे, राम श्याम रमेश सुरेश। ठीक है, सब बच्चों के कितने थे मार्क्स है तो उनके नाम से देख लेंगे हम। तो जब ऐसी ज़रूरत पड़ती है जहाँ पर नाम स्टोर करने की ज़रूरत पड़ती है साथ में, तो हम associative array काम में लेते हैं। इसके बाद में आता है multidimensional array. तो एरे है वो वन डायमेंशनल हो सकता है, जैसे अपन ने एग्जांपल देखा है अभी नो वैल्यूज है। टू डायमेंशनल में मैट्रिक्स होती है तो टू डायमेंशनल हो सकता है, थ्री डायमेंशनल होता है, क्यूब हो सकता है जिसमें लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई तीन होगी। अब इस इमेज में आप देख सकते हो वन डी एरे के अंदर सबसे पहला जो एग्जांपल है उसमें दो वैल्यूज स्टोर करके हमने थ्री और टू, फिर टू डी एरे दूसरा जो एग्जांपल है उसमें हमने छह वैल्यूज स्टोर किए टोटल, वन जीरो वन और थ्री फोर वन। फिर थ्री डी एरे है उसके अंदर क्यूब आ गया, तो उसके अंदर वैल्यूज स्टोर हो जाएगी, लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई तीनों चीज़ें हो जाएगी इसके अंदर। अब सबसे पहले हम देखते हैं न्यूमेरिक एरे। न्यूमेरिक एरे में क्या होता है कि वैल्यूज तो हम किसी भी तरह की स्टोर कर सकते हैं, नंबर भी हो सकते हैं, स्ट्रिंग भी हो सकते हैं, ऑब्जेक्ट भी हो सकते हैं, लेकिन जो उनका इंडेक्स होगा वो न्यूमेरिक होगा, उसमें नंबर्स होंगे जीरो वन टू थ्री, और बाय डिफॉल्ट एरे का इंडेक्स स्टार्ट होता है जीरो से। ये कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है कि एरे होता है न्यूमेरिक एरे, उसका इंडेक्स स्टार्ट कहाँ से होता है, तो उसका इंडेक्स स्टार्ट होता है जीरो से।
अब यहाँ पर हम एक एग्जांपल देखते हैं कि कैसे हम इसको बनाते हैं न्यूमेरिक एरे को। तो जैसे कि आप इस इमेज में देख सकते हो, एक हमने प्रोग्राम बनाया है। अब ये PHP का प्रोग्राम है, तो हमने एच टी एम एल फाइल बनाई है। यहाँ पर एच टी एम एल टैग है, नीचे एच टी एम एल को क्लोज भी किया है। एच टी एम एल के अंदर बॉडी टैग है, बॉडी को भी क्लोज किया है। फिर ये भी एक सवाल पूछा जाता है ऑब्जेक्टिव टाइप का कि एच टी एम एल के अंदर जब PHP कोड लिखते हैं तो उसकी शुरुआत कैसे होती है। तो ऐसा होता है less than question mark P H P। इसके बाद में एक कमेंट, कमेंट कैसे लिखते हैं ये भी सवाल आ सकता है। तो slash star, first method to create array, और जब क्लोज होगा कमेंट तो स्टार और स्लैश। ठीक है, ये मल्टीपल लाइन कमेंट होता है। जब तक हम स्टार स्लैश नहीं करेंगे तब तक सारा कमेंट ही माना जाएगा। और सिंगल लाइन कमेंट होता है उसमें क्या आता है, डबल स्लैश आता है। फिर हमने एक एरे बनाया डॉलर नंबर्स। अब यहाँ देखिए PHP में क्या होता है, हमें डेटा टाइप बताने की जरूरत नहीं है। वेरिएबल का जो नाम दिया हमने नंबर्स, इसका हमें डेटा टाइप बताने की जरूरत नहीं है। डेटा टाइप कैसा होगा, जिस तरह की इसमें वैल्यू स्टोर कर देंगे वैसा ही। और यहाँ पर वेरिएबल के पहले क्या लगाते हैं, डॉलर। तो ये भी सवाल बन सकता है। तो dollar numbers equal to array. अब एरे क्या है, फंक्शन है एरे डिक्लेयर करने के लिए। और यहाँ पर हमने वैल्यूज डाल दी टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी, पांच वैल्यूज डाल दी। तो अगर हमने एरे असाइन कर दिया तो dollar numbers, numbers, dollar numbers क्या बन जाएगा, एरे बन जाएगा। अगर हम एक वैल्यू असाइन करते तो वो सिंपल वेरिएबल बन जाता। अब वैल्यू भी किस तरह की, इंटीजर कर रहे हैं, फ्लोट कर रहे हैं, स्ट्रिंग, जिस तरह की वैल्यू डालेंगे उसी टाइप का वेरिएबल बन जाएगा। अब इसके नीचे हमने एक फॉर लूप लगा दिया जिसमें डॉलर आई लिया जीरो से, क्योंकि एरे का इंडेक्स कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, जीरो से, और लेस देन फाइव तक चलाएंगे क्योंकि जीरो से स्टार्ट हो रहा है तो पांच एलिमेंट, तो लास्ट का इंडेक्स कितना रहेगा, फोर, और हर बार इंक्रीमेंट करते रहेंगे। फिर यहाँ पर प्रिंट करने के लिए हम काम में लेते हैं इको, जैसे प्रिंट एफ काम में लेते हैं सी में, सी आउट लेते हैं सी प्लस प्लस में, तो यहाँ लेते हैं इको। और जो स्ट्रिंग लिखते हैं हम वो डबल कोट्स में लिखेंगे, तो यहाँ लिखेंगे वैल्यू ईच, और डॉलर नंबर्स एरे का नाम आ गया और अंदर डॉलर आई है वो इसका इंडेक्स आ गया। और ये बी आर जो टैग है लाइन ब्रेक करने के लिए, ये एच टी एम एल का आ गया इसमें। फॉर लूप क्लोज हो गया। तो एक तो ये तरीका है इसको प्रिंट करवाने का, एरे को स्टोर करके।
एक दूसरा तरीका ये है कि डॉलर नंबर्स में अलग अलग हमने इंडेक्स लिया zero one two three four individually अलग अलग, और सब में अलग अलग वैल्यू साइन की वन टू थ्री फोर, और फिर इसके बाद में वैसा ही ऊपर लगाया वैसा ही लूप लगाया और वापस इसको प्रिंट करवा दिया। ये वैल्यूज़ हमारी इसमें आउटपुट में आप देख सकते हो, कुछ इस तरह का आउटपुट आएगा टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी फिफ्टी और वन टू थ्री फोर फाइव। तो ये एग्जाम्पल था न्यूमेरिक एरे का। इसके बाद में आता है associative array. तो associative array क्या होता है, न्यूमेरिक एरे की तरह ही होते हैं फंक्शनलिटी के अंदर, लेकिन इनमें डिफरेंस ये होता है कि इसमें इंडेक्स है वो न्यूमेरिक नहीं होके कोई ना कोई नाम दिया हुआ रहता है उसमें, और जो वैल्यू रहती है वो उससे एसोसिएट रहती है उस नाम से। ठीक है, अभी तक मान लीजिए हमने दस बच्चों के मार्क्स स्टोर कराए तो zero one two three index देंगे और दस के नाम स्टोर हो गए। लेकिन अब एसोसिएटिव में क्या करेंगे, बच्चों के नाम भी लिखेंगे, X Y Z A B C D जो भी नाम है, तो पर्टिकुलर जिस बच्चे का नाम है उसके साथ कितने मार्क्स आए हैं, उसको कितने मार्क्स मिले, उसको हम डायरेक्टली देख सकते हैं नाम से। ठीक है, तो मार्क्स जब स्टोर कराने होते हैं तो न्यूमेरिक इंडेक्स है वो इतना अच्छा चॉइस नहीं है, इसलिए हम associative array काम में लेंगे। अब ये हमारा एक एग्जाम्पल है, बिल्कुल पहले था वैसे H T M L, H T M L body, body और PHP स्टार्ट हो गया, PHP क्लोज होता है क्वेश्चन मार्क ग्रेटर देन। अब बिल्कुल वैसे ही वहाँ बनाए थे वैसे ही दो एरे बनाए हमने, लेकिन अब की बार हमने क्या किया है, इनको नाम दिया है। जैसे देखा डॉलर मार्क्स, डॉलर मार्क्स एक एरे बना दिया और इसमें पहली जो वैल्यू कितनी है ट्वेंटी, लेकिन ट्वेंटी का इंडेक्स क्या रहेगा, राम। राम को ट्वेंटी मार्क्स मिले, फिर कबीर को फिफ्टीन मिले, सुरेश को ट्वेल्व मिले। फिर हमने प्रिंट करवा दिया मार्क्स ऑफ राम इज, तो इसका इंडेक्स दे दिया, डॉलर मार्क्स एरे का नाम हो गया और ब्रैकेट के अंदर इंडेक्स आता है, तो यहाँ इंडेक्स क्या है, राम है, तो राम आ गया, कबीर आ गया, सुरेश आ गया, तो इनके मार्क्स हैं वो प्रिंट हो जाएंगे। फिर नीचे है वो हमने तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया, इनके मार्क्स आ रहे हैं, मान लीजिए ट्वेंटी में से आ रहे हैं तो ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी राम को मिले तो हाई बता दिया हमने, फिफ्टीन को मीडियम बता दिया और ट्वेल्व को लो बता दिया। तो यहाँ पर ये जैसा कि आउटपुट देख सकते हैं ऐसे प्रिंट हो जाएगा, marks of Ram is twenty, Kabir के पंद्रह, सुरेश के बारह और राम का हाई, कबीर का मीडियम और सुरेश का लो स्कोर रहा। ठीक है, तो ये सिंपल है। एसोसिएटिव में क्या रहेंगे, इंडेक्स है वो कुछ ना कुछ नाम रहेगा, न्यूमेरिक इंडेक्स नहीं रहेगा। इसके बाद में आता है multidimensional array.
Multi dimensional array, each element in the main array can also be an array. तो multidimensional array में क्या होता है, अभी तक हम क्या कर रहे थे, एक एक वैल्यू स्टोर कर रहे थे एरे में, लेकिन एरे के अंदर दूसरा एरे हो सकता है, मतलब जो एलिमेंट है वो अपने आप में एक एरे हो सकता है। ये multidimensional array होता है। एक एरे बनाया हमने, उसमें कितनी वैल्यू डाली, मान लीजिए पाँच डाली, तो पाँच वो सिंगल वैल्यू नहीं होकर पाँच एरे हो सकते हैं अंदर, और उनके अंदर भी फिर एरे के अंदर और भी एरे आ सकता है उसके अंदर। तो एक एरे के अंदर और एरे है, दो लेयर बन गई तो वो टू डी एरे हो गया, तीन बन गई तो थ्री डी एरे हो जाएगा। और जब ये multidimensional array होते हैं तो टू डी एरे आता है, तो टू डी एरे को एक्सेस करने के लिए भी अभी देखिए वन डी एरे हम अभी तक पढ़ा हमने, अभी तो जो एग्जाम्पल देखे हमने दोनों न्यूमेरिक एरे और associative array में हमने वन डी एरे देखा है, वन डायमेंशनल एरे, तो उसमें एक लूप से काम चल रहा था, सिंगल लूप से। लेकिन जैसे टू डायमेंशनल एरे पढ़ेंगे, टू डायमेंशनल एरे में वैल्यूज स्टोर करने और एक्सेस करने के लिए हमें नेस्टेड लूप की ज़रूरत पड़ेगी। नेस्टेड का मतलब एक के अंदर दूसरा, तो दो लूप रहेंगे। और थ्री डी एरे है उसके अंदर तीन लूप, एक के अंदर एक और उसके अंदर एक, ऐसे तीन लेयर हो जाएगी उसमें। ठीक है, तो एक हर एक जो एलिमेंट है वो भी अपने आप में क्या एक सब एरे हो सकता है इसमें। तो इसमें जो वैल्यूज है वो भी हम एक्सेस करेंगे मल्टीपल इंडेक्स को यूज करते हुए। इसका एक एग्जांपल देख लेते हैं, H T M L body P H P। अब यहाँ हमने क्या एरे बनाया, मार्क्स, जैसे ऊपर बनाया था, लेकिन मार्क्स ऊपर वाले में क्या कर सकते हैं हमने एक सब्जेक्ट के दिए थे, लेकिन सब्जेक्ट तो कई सारे हो सकते हैं ना। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, फिजिक्स, मैथ्स और केमिस्ट्री, तीन सब्जेक्ट के मार्क्स स्टोर कर रहे हैं। तो पहले राम के लिए स्टोर किए, तो मेन एरे क्या हो गया, मार्क्स, मार्क्स हो गया मेन एरे। अब उसके अंदर पहला एलिमेंट क्या आया, राम, लेकिन राम भी अपने आप में क्या है, एक एरे है, क्योंकि उसके क्या है, तीन एलिमेंट्स है, फिजिक्स, मैथ्स और केमिस्ट्री के मार्क्स हैं। तो ये associative array का एग्जाम्पल है, वो भी मल्टी डायमेंशनल में। फिर दूसरा एलिमेंट क्या हो गया, कबीर, और कबीर भी अपने आप में क्या है, एक सब एरे है, उसके तीन सब्जेक्ट में मार्क्स है, फिजिक्स, मैथ्स और केमिस्ट्री में। फिर आ गया सुरेश। अब multidimensional array है, उसको एक्सेस करना है तो मल्टीपल इंडेक्स के थ्रू, तो मार्क्स ऑफ राम, राम के मार्क्स प्रिंट करवाने, ठीक है। सबसे पहले फिजिक्स के लेते हैं, तो ब्रैकेट में क्या आएगा, पहला एलिमेंट क्या था, राम। राम भी अपने आप में क्या है, सब एरे है, तो उसमें कौन से सब्जेक्ट ले रहे हैं, फिजिक्स, तो राम के फिजिक्स के। फिर मैथ्स का लेना तो राम का मैथ्स का और फिर राम का केमिस्ट्री का। इसी तरह कबीर है उसके भी तीनों का आ जाएगा, और सुरेश है उसके भी तीनों सब्जेक्ट्स का आ जाएगा। इसका आउटपुट जैसे कि हमने वैल्यूज स्टोर कर रखी है वो आउटपुट आ जाएगा ऐसा कैसा। तो ये हमारे एरेज थे PHP में। अब ये चाहे PHP की बात हो चाहे किसी भी लैंग्वेज की बात हो, एरे है वो इसमें सेम ही रहते हैं। न्यूमेरिक एरे है वो तो सब में सेम ही रहेंगे। जैसे सी लैंग्वेज वगैरह है उसमें हो सकता है आपके एसोसिएटिव आपको पढ़ने को नहीं मिले, उसमें एसोसिएटिव नहीं होगा, लेकिन यहाँ PHP में है एसोसिएटिव। तो ये याद रखना है कि जब एक से ज़्यादा वैल्यूज स्टोर करानी हो और वो भी सेम टाइप की वैल्यूज हो तो हम एरेज काम में लेंगे। मान लीजिए सौ वैल्यूज स्टोर करानी है तो सौ वेरिएबल्स बनाने पड़ेंगे, तो हम सौ वेरिएबल नहीं बना के हम एक एरे बनाएंगे और उसकी साइज़ दे देंगे हंड्रेड, तो हमारी मेहनत बच जाएगी, हमें कोड कम लिखना पड़ेगा, कंप्यूटर की मेमोरी बचेगी, टाइम बचेगा। जब टाइम बच रहा है, मेहनत कम हो रही है, तो आप जो भी सॉफ्टवेयर बना रहे हो उसमें खर्चा कम आएगा, तो कॉस्ट भी कम हो गई। तो टाइम कम लग रहा है, मेहनत कम हो रही है, कॉस्ट भी कम आ रही है। तो हमने सिंपल भाषा में यहाँ पर एरे को समझा है PHP में। मुझे उम्मीद है कि आपके समझ में आया होगा। आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कोई डाउट हो तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो उसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और नए आने वाले Videos के नोटिफिकेशन प्राप्त करते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।